तो गाइज यहाँ पे बात करने वाले हैं One Signal, जहाँ से नोटिफिकेशन भेजा जाता है। यहाँ पे गूगल में सर्च कर सकते हैं one signal डॉट कॉम, जैसे मैंने यहाँ पे ओपन कर चुका हूँ। यहाँ पे आपका वेबसाइट हो या कोई भी एप्लीकेशन बनाते हैं तो उसमें भी नोटिफिकेशन भेज सकते हैं विथ इमेज वगैरह सारा चीज़ जैसे दिखा हुआ है ऐसे ही जाता है। तो यहाँ पे कैसे आईडी वगैरह क्रिएट करते हैं इस वीडियो में जानने वाला है। उसका पहले आप लोग देख रहे हैं ये चैनल, तो इस चैनल को अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं जरूर सब्सक्राइब करिए एंड इस वीडियो को जरूर लाइक करिए, क्योंकि यहाँ पे हमेशा अच्छा अच्छा वीडियो ही देखने को मिलता है। तो आप लोग देख सकते हो हमारा वीडियोस, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे मैंने One Signal ओपन कर चुका हूँ। आप लोग सिंपल में जाइएगा साइन अप में, मैंने ऑलरेडी साइन अप कर चुका हूँ, मैं कर रहा हूँ साइन इन। तो यहाँ पे लॉगिन हो जाने के बाद में मैंने जैसे यहाँ पे साइड ऐप क्रिएट किया हूँ, तो मैं यहाँ पे और एक न्यू ऐप या वेबसाइट के लिए क्रिएट करने वाला हूँ। तो आप लोग जैसे साइन अप भी करते हैं तो आपको ऐसे ही डायरेक्ट अपने आप यहाँ पे आ जाता है। तो मैं एक ऐसे ही बनाने वाला हूँ, क्विज जी के कुछ ऐसा ही नाम रखा है। एंड यहाँ पे हम लोग एंड्रॉयड का काम करने वाले हैं, तो यहाँ पे एंड्रॉयड चुन रहे हैं एंड यहाँ पे कॉन्फ़िगर द प्लेटफॉर्म क्लिक किया। एंड नेक्स्ट स्टेप में हमको एक पॉपअप आ जाता है, यहाँ पे पूछ रहा है फायरबेस का सर्वर की हम लोग को डालना पड़ेगा एंड सेंडर आईडी डालना पड़ेगा। तो इसका हेल्प के लिए आप लोग रीड डॉक्यूमेंटेशन में जा सकते हैं, तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता देता हूँ। तो इसके लिए आप लोग को जाना पड़ेगा Firebase dot Google dot com and यहाँ पे लॉगिन होने के बाद में गो टू कंसोल में जाना है। तो हमें डायरेक्ट आ जाता है website console dot Firebase dot Google dot com. तो यहाँ पे हमारा जो भी प्रोजेक्ट रहेगा तो यहाँ पे दिखता है एंड यहाँ पे ऐड न्यू प्रोजेक्ट आप लोग कर सकते हो। प्रोजेक्ट का नाम आप लोग कुछ भी दे सकते हैं, मैंने जैसे कोई जी के कुछ नाम दिया एंड बाय डिफॉल्ट जो भी आ रहा है कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे करिए कंटिन्यू एंड यहाँ पे स्टेप टू में पूछ रहा है कि गूगल एनालिटिक को ऑन करना है या नहीं। तो अगर आपका क्रैश रिपोर्ट पता करना है तो इसको एनेबल कर सकते हैं। तो करता हूँ यहाँ पे कंटिन्यू एंड यहाँ पे सिलेक्ट में हम लोग डिफॉल्ट अकाउंट फायरबेस कर लेता हूँ एंड यहाँ पे सारे ऑटोमेटिक रहने दीजिए एंड करता हूँ क्रिएट प्रोजेक्ट। तो यहाँ पे थोड़ी देर टाइम लगता है। तो यहाँ पे हमारा प्रोजेक्ट क्रिएट हो चुका है, मैं यहाँ पे करता हूँ कंटिन्यू। तो अभी थोड़ी देर में हमारा वही वाला प्रोजेक्ट ओपन हो जाएगा एंड यहीं पे हम लोग सिंपल में यहाँ पे सेटिंग में जाना है, प्रोजेक्ट सेटिंग में एंड यहाँ पे क्लाउड मैसेजिंग ऑप्शन है तो यहाँ पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे सर्वर की है तो हमें यहाँ पे सर्वर की को कॉपी कर लेना है एंड इसको हमें डालना है यहाँ पे। तो यहाँ पे कर दीजिए पेस्ट एंड सेंडर आईडी, तो उसके लिए सेंडर आईडी है तो यहाँ पे भी इसको कॉपी करना है एंड यहाँ पे सेंडर आईडी में करिए पेस्ट एंड सिंपल में करिए नेक्स्ट। एंड नेक्स्ट स्टेप में आप लोग को पूछ रहा है नेटिव एंड्रॉयड या आपका कुछ और चीज़ है, तो हमें ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना। यहाँ पे सिंपल में कोई भी चुनेंगे प्रॉब्लम नहीं है, फिर भी हमें यहाँ पे सर्वर एपीआई में कर लेता हूँ, जो कोई भी एप्लीकेशन के थ्रू में भी कर सकते हैं। तो सर्वर एपीआई क्लिक करके मैंने यहाँ पे किया नेक्स्ट। तो यहाँ पे हमारा एपीआई आईडी क्रिएट हो चुका है, आप यहाँ से भी कॉपी कर सकते हैं एंड और एक चीज़ मैं इसको सेव कर देता हूँ। तो अभी हम लोग अगर प्रोजेक्ट में जाते हैं तो हम लोग यहाँ पे दिखा होगा सेटिंग में जाना पड़ता है एंड की एंड आईडीज यहाँ पे लिखा हुआ है। तो बहुत बार हम लोग android studio का प्रोजेक्ट जब अपडेट करते हैं तो हमें One Signal का ऐप आईडी का जरूरत पड़ता है एंड एपीआई की जो रेस्ट एपीआई की उसका भी जरूरत पड़ता है। तो फिलहाल हमें ये ऐप आईडी को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कहाँ पे इस्तेमाल करते हैं, जैसे मैंने kodular थंबनेल में दिया था तो kodular में भी हम लोग को यहाँ पे सोशल में है एंड यहाँ पे Push Notification यहाँ पे अगर क्लिक करते हैं One Signal लिखा है तो इसी को हम लोग खींच के छोड़ देते हैं एंड यहाँ पे One Signal का ऐप आईडी मांगा है तो यहाँ पे हम लोग वही ऐप आईडी पेस्ट कर देते हैं। एंड ब्लॉक्स में हमें स्क्रीन इनिशियलाइज में डालना पड़ता है, जैसे यहाँ पे स्क्रीन इनिशियलाइज है तो यहाँ पे आप लोग डाल सकते हैं। Push Notification में क्लिक किया एंड इसका बाद में हम लोग का एक लिखा है सेट सब्सक्रिप्शन, मतलब हम लोग सब्सक्राइब जैसे ही क्लिक करेगा तो सब्सक्रिप्शन हो जाएगा, तो इसको हम लोग कर लीजिए ट्रू। तो बाकी कुछ करना जरूरत नहीं पड़ेगा, अपने आप कुछ भी नोटिफिकेशन भेजेंगे। जैसे यहाँ पे मैसेज में जाकर भेजते हैं, यहाँ पे उसका पहले दिख लीजिएगा कि आपने कौन सा चुना है। जैसे मेरा यहाँ पे दिख रहा है कि क्विज एंड शायरी, तो उसका बाद में मैसेज में जाकर न्यू पोस्ट में क्लिक कर दीजिएगा एंड यहाँ पे send subscriber all user title लिख दीजिएगा, कुछ भी आपने मैसेज भी कुछ लिख दीजिएगा, जैसे दिख रहे हैं किस तरह आ रहा है। एंड इमेज में भी आप लोग अगर कोई गूगल वाला इमेज हो या कुछ भी अगर नोटिफिकेशन भेजना चाहते हैं तो आप लोग गूगल वाला जैसे मैंने यहाँ पे डाला तो इमेज भी डाल सकते हैं। एंड कौन सा यूआरएल में जाएगा तो ऑटोमेटिक अगर कोई भी यूआरएल है तो यूआरएल में डाल देंगे तो अपने आप ये मैसेज सेंड हो जाएगा। सिंपल में ज़्यादा नीचे आ जाइएगा एंड यहाँ पे लिखा है कि अभी इमीडिएटली सेंड करना है तो यहाँ पे कंफर्म करिएगा एंड यहाँ पे बोल देगा कितना लोग यहाँ पे रिसीव करने वाले हैं एंड सेंड आप लोग कर सकते हैं बड़ा आसानी से, ठीक है। एंड मैं आपको दिखाऊंगा कि android studio में कैसे ज़रूरत पड़ता है। जैसे एडमिन ऐप में लोग बना के रखते हैं, जैसे एक न्यूज ऐप बनाया हूँ तो मतलब ख़रीदा हुआ है, तो यहाँ पे क्या है Push Notification का प्रोवाइडर One Signal लिखा हुआ है। एंड उसका बाद में यहाँ पे देख सकते हो कि सर्वर का की एंड ऐप आईडी ये भी डालना पड़ता है, रेस्ट ऐप भी डालना पड़ता है। तो कभी ज़रूरत पड़ा तो इस वीडियो को देखकर आप लोग पूरा आसानी से कैसे क्रिएट करना है एंड यहाँ पे कैसे डालना है आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही है। ज़रूर वीडियो को लाइक करिए, ऐसे ही मोर इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो चलिए बाय बाय।